नमस्कार साथियों, मैं हूं Advocate Ashok Choudhary। साथियों, आज एक नए टॉपिक पे बात करेंगे। ये मेरे मुझे नहीं लगता कि लगभग लोगों को पता है, नब्बे परसेंट लोगों को नहीं पता होता कि विदेश जाने के लिए अगर आप विजिट वीज़ा से जाते हो तो क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं। लगभग लोगों को पता होता है पासपोर्ट कॉपी, स्कैन या फिर और कोई भी डॉक्यूमेंट या बैंक स्टेटमेंट, यह तो लगभग लोगों को पता होता है। लेकिन एक चीज़ आप लोगों को नहीं पता होती है, लगभग लोग जो विदेश जा चुके हो, हो सकते हैं उनको तो पता है, लेकिन जो नहीं जान, न, अभी तक नहीं गए हैं या जाने की सोच रहे हैं उनको ये प्रॉब्लम आ सकती है। क्योंकि पिछली बार मुझे प्रॉब्लम आ गई थी विजिट वीज़ा लेने के लिए कवरिंग लेटर। जी हाँ साथियों, अब बंदे ने बोल दिया कवरिंग लेटर दीजिए, अब लोगों को पता ही नहीं कवरिंग लेटर होता क्या है, ठीक है। तो इस चीज़ पे मैं आज टॉपिक पे बात करूंगा कि कवरिंग लेटर होता क्या है, ये किस चीज़ की ज़रूरत होती है, इससे क्या आपको बेनिफिट हो सकता है और इससे कितनी आसानी होती है आपको वीज़ा लेने के लिए। तो चलिए साथियों, अपन शुरुआत करते हैं। कवरिंग लेटर का मतलब ये नहीं कि एक कंट्री, आप मान लीजिए दुबई या Malaysia, सऊदी, एक कंट्री को टोटल कंट्रियों पर लागू होता है। एम्बेसी आपसे जिस, जिससे जहाँ से आप वीज़ा अप्लाई करते हैं, ठीक है, जिस एम्बेसी से आप वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं वहाँ से आपको ये कवरिंग लेटर कई बार मांग लिया जाता है, ठीक है। तो आप किस तरह से उनको दोगे, तो चलिए अपन शुरुआत करते हैं साथियों। इस साथियों कवरिंग लेटर मैंने स्टेटस इसका फर्स्ट में ये लिखा है। कवरिंग लेटर क्या होता है साथियों, विजिट वीज़ा प्राप्त करने के लिए कवरिंग लेटर आपको आपसे एम्बेसी मांग सकती है। कवरिंग लेटर का मतलब ये होता है कि आप जहां पर भी कोई बिजनेस करते हो किसी भी कंपनी में, ठीक है, उसका कोई एविडेंस आपके पास हो, ठीक है, उसको कवरिंग लेटर बोला। जी हाँ साथियों, इसका मतलब ये है, अब मैं मेरे पास ये है तो परफॉर्मा भी है, मैं आपको साथ में लिंक में यहाँ डाल दूंगा, आप उसको देख सकते हैं। इसका मतलब ये होता है साथियों कि वीज़ा ऑफिसर जहाँ से आप वीज़ा अप्लाई करते हो वहाँ पे डालना पड़ता है आपको, ठीक है। जैसे आपने दिल्ली से लिया, बॉम्बे से लिया, चेन्नई से लिया, तो एक एप्लीकेशन टाइप का ये होता है परफॉर्मा, उसमें कुछ होता है तो आपको भर के उसको जमा कराना होता है। सब्जेक्ट में आपको लिखना होता है request for issue of tourist visa, ठीक है। टूरिस्ट वीज़ा के लिए आप, आपने रिक्वेस्ट करनी होती है। इसमें आपको क्या डालना पड़ता है साथियों, आपका, आपका नाम, अगर आपकी वाइफ आपके बीवी बच्चे जा रहे हैं उनका भी पूरा पासपोर्ट नंबर और सब उसमें डालना पड़ता है, ठीक है। और ज़्यादा इतना कोई हार्डली नहीं होता है, बस यही होता है। इसमें आपको ये प्रूफ देना होता है कि हम इस कंपनी में काम करते हैं, ये हमारा सिस्टम है और इस तरीके से हम वहाँ पे घूम, घूमने जाना चाह रहे हैं, वापस आ जाएंगे। कई बार क्या होता है कि कई कंट्री ऐसी होती है जो मांग लेते हैं। मेन रीज़न इसमें क्यों होता है मांगने का रीज़न ये होता है कि फर्स्ट ट्रेवल आप कर रहे हो पहली बार, तब ये मांग लिया जाता है। एक दो बार अगर ट्रेवल कर लिया तो फिर आपको ज़रूरत नहीं होती मांगने की। फर्स्ट बार में ये दिक्कत आती है, जो लोग पहली बार विदेश यात्रा करते हैं उनके लिए कवरिंग लेटर मांग लिया जाता है, ठीक है। विजिट वीज़ा प्राप्त करने के लिए लेटर होता है, एक एप्लीकेशन टाइप का होता है, उसमें आप, आप, आप क्या प्रोफेशन करते हो, क्या बिजनेस, उसका एविडेंस आपको ब्यूरा उसको डालना होता है, ठीक है। कंपनी का या तो कोई लेटर होता है उस पर मोहर लगी होनी चाहिए, उसमें आपका नाम, पासपोर्ट नंबर, आपकी फैमिली है तो उसका नाम, पासपोर्ट नंबर ये होता है, बाकी आपके सिग्नेचर उसमें होता है, ठीक है। यूरोप कंट्रियों में तो हंड्रेड परसेंट मांग ही लेते हैं भाई, यूरोप कंट्री में अगर आप जाओगे तो आपसे हंड्रेड परसेंट मांगेंगे, ठीक है भाई। गल्फ देशों में भी मांग लेते हैं, Malaysia जैसी छोटी कंट्री है वहाँ पर भी मांग लेते हैं। फर्स्ट बार ये कंडीशन आती है। पहली बार का मतलब मैंने ये लिखा है कि जो इंसान लाइफ में पहली बार ट्रेवल कर रहा है, ठीक है, नॉर्मली VISA जैसे Malaysia की बात करें तो जैसे आपने 15 डेज़ का VISA लेना हो तो उसमें तो नहीं मांगते। मल्टीपल VISA होता है, जैसे थ्री मंथ, सिक्स मंथ या वन ईयर का VISA, विजिट VISA होता है, उसमें प्रोफेशन मांग लिया जाता है। इसका प्रोफॉर्मा मैं साथ में डाल दूंगा, उसको आप पढ़ लीजिए ताकि आपको पूरी तरीके से आराम से समझ में आ जाए। जब भी आप फर्स्ट बार ट्रेवल करना चाहें तो ये डॉक्यूमेंट आप रख लीजिए, वरना कई बार क्या होता है आप फीस एम्बेसी में जमा कर देते हो, फिर आपको रिक्वेस्ट आती है कि ये डॉक्यूमेंट आप दीजिए, कवरिंग लेटर आपको नहीं पता होता, आप नहीं जमा करा सकते। अगर आपने सात दिन में सात दिन में ये नहीं जमा करवाया तो आपकी फीस गई, आपकी फीस वापस नहीं आएगी। कवरिंग लेटर नहीं देने की वजह से आपका VISA रिजेक्शन में आ जाएगा, VISA नहीं लग पाएगा। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। आप वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर दें साथियों, चैनल subscribe जरूर कर लें, अन्य लोगों को भी बताएं ताकि इस चीज़ का लोग ध्यान रखें। और चैनल subscribe करने के साथ लोगों को शेयर करें, उनको बताएं। और आपका इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको आंसर देने की कोशिश करूंगा। जय हिंद, वंदे मातरम।